आइए अब हम कुछ अपचयन विधियों को जानें जिन्हें हम भिन्न-भिन्न धातुओं के ऑक्साइडों का धातु में अपचयन करने के लिए उपयोग करते हैं। अपचयन की पहली विधि है प्रगलन या स्मेल्टिंग। इसमें जो अपचायक है वह कार्बन उपयोग में लाया जाता है और यह विधि भिन्न-भिन्न धातुओं के ऑक्साइडों जैसे कि आयरन के ऑक्साइड, जिंक के ऑक्साइड या फिर लेड के ऑक्साइडों का उनके धातुओं में अपचयित करने के लिए उपयोग में लाई जाती है। इस स्थिति में यहाँ पर हम कार्बन, कोक या चारकोल का उपयोग कर सकते हैं और इस स्थिति में जो भी धातु ऑक्साइड है वह अपने धातु में अपचयित हो जाती है। मान लीजिए यहाँ पर जिंक ऑक्साइड हम लेते हैं और जब जिंक ऑक्साइड की कार्बन के साथ क्रिया कराते हैं तो यह जिंक में अपचयित हो जाती है तथा कार्बन कार्बन मोनोऑक्साइड में ऑक्सीकृत हो जाती है। इसी तरह से यहाँ पर यदि हम कार्बन मोनोऑक्साइड का उपयोग करते हैं तो यहाँ पर जिंक ऑक्साइड की जब कार्बन मोनोऑक्साइड से क्रिया होगी तो उस स्थिति में जिंक अपचित हो जाएगी तथा कार्बन मोनोऑक्साइड ऑक्सीकृत होकर कार्बन डाइऑक्साइड में परिवर्तित हो जाएगी। इसी तरह से यदि हम आयरन का ऑक्साइड ले रहे हैं हेमेटाइट, जिसका सूत्र है Fe2O3, यदि इसकी क्रिया हम कोक से कराते हैं तो वहां पर यह आयरन में परिवर्तित होगा, साथ ही साथ कार्बन मोनोऑक्साइड बनेगी। और यदि हम यहाँ पर इसका अपचयन कार्बन मोनोऑक्साइड के साथ कराते हैं तो यहाँ पर आयरन तथा कार्बन डाइऑक्साइड प्राप्त होती है। यानी कुल मिलाकर हम कह सकते हैं कि जो स्मेल्टिंग प्रोसेस होती है, प्रगलन की क्रिया होती है, जिसमें हम धातु ऑक्साइड की कार्बन के साथ अभिक्रिया कराते हैं तो उस स्थिति में जो मेटल ऑक्साइड है रिड्यूसिंग एजेंट के साथ जब क्रिया होती है तो वो मेटल में रिड्यूस हो जाती है, साथ ही साथ जो रिड्यूसिंग एजेंट है वह अपने ऑक्साइड में परिवर्तित हो जाता है। इसी तरह से हम जानते हैं कि हाइड्रोजन भी बहुत ही अच्छा रिड्यूसिंग एजेंट होता है और इस तरह से कुछ धातुओं के ऑक्साइडों का अपचयन हम हाइड्रोजन गैस की सहायता से भी करते हैं। उदाहरण के लिए यहाँ पर टंगस्टन के ऑक्साइड या फिर निकिल के ऑक्साइड, ये दोनों ही भारी धातुएं हैं और इनके ऑक्साइडों के अपचयन के लिए हम हाइड्रोजन गैस का उपयोग करते हैं, जिसके फलस्वरूप ये धातु ऑक्साइड अपने धातु में परिवर्तित हो जाते हैं तथा हाइड्रोजन ऑक्सीकृत होकर जल बना लेती है। यहाँ पर हम बता दें कि जो अधिक सक्रिय धातुएं हैं, खासकर जो एस ब्लॉक तत्व होते हैं, उनके ऑक्साइडों के अपचयन के लिए हम हाइड्रोजन गैस का उपयोग नहीं करते हैं, क्योंकि हाइड्रोजन गैस ये जो क्रिया होती है उसमें ये काफ़ी विस्फोटक हो जाती है या उतनी अधिक सेफ नहीं होती है, इसलिए हल्के धातुओं या सक्रिय धातुओं के ऑक्साइडों के अपचयन के लिए हम हाइड्रोजन गैस का उपयोग नहीं करते हैं।
इसके बाद जैसे कि हमने बताया कि मेटल्स का उपयोग भी हम धातु के ऑक्साइड के अपचयन के लिए कर सकते हैं और इसके लिए भिन्न-भिन्न प्रकार की धातुओं का उपयोग किया जाता है और प्रायः जो अपचायक के तौर पर धातु उपयोग में लाई जाती है उसके जो मानक अपचयन विभव का मान होता है वह अधिक ऋणात्मक होता है। उदाहरण के लिए यहाँ पर हम देख सकते हैं क्रोल प्रोसेस। क्रोल प्रोसेस में हम यहाँ पर टिटेनियम टेट्राक्लोराइड का अपचयन करते हैं टिटेनियम धातु में और इसके लिए जो अपचायक के तौर पर धातु उपयोग में लाई जाती है वह है मैग्नीशियम। तो जब हम टिटेनियम टेट्राक्लोराइड की क्रिया मैग्नीशियम से कराते हैं या मैग्नीशियम के साथ उसको उच्च ताप पर गर्म करते हैं तो इस स्थिति में टिटेनियम अलग हो जाती है तथा मैग्नीशियम मैग्नीशियम क्लोराइड में परिवर्तित हो जाती है। इसी तरह से एल्यूमिनियम का उपयोग भी अपचायक के तौर पर होता है और इस प्रक्रिया को या इस प्रोसेस को कहा जाता है एल्यूमिनोथर्माइट प्रोसेस। इस प्रक्रिया का उपयोग हम मैग्नीज, क्रोमियम या फिर आयरन, जो रक्त तप्त आयरन होता है उसके ऑक्साइडों का धातु में अपचयन करने के लिए करते हैं। और जैसे कि मान लीजिए यहाँ पर हम मैग्नीज का ऑक्साइड ले रहे हैं तो उसका यहाँ पर सूत्र होगा M N three O four. इसकी क्रिया जब हम रिड्यूसिंग एजेंट एल्यूमिनियम के साथ कराते हैं या एल्यूमिनियम के साथ इसे हम उच्च ताप पर गर्म करते हैं, प्रगलित करते हैं, तो उस स्थिति में यहाँ पर मैग्नीज जो धातु है अपचयित हो जाती है तथा एल्यूमिनियम अपने oxide A L two O three में कन्वर्ट हो जाती है। पूरी अभिक्रिया इस प्रकार से होती है, M N three O four plus eight aluminium is equal to nine M N plus four A L two O three. इसी तरह से हम क्रोमियम के ऑक्साइड का भी अपचयन कर सकते हैं। यहाँ पर उसे लिख सकते हैं हम C R two O three plus two O A L, यहाँ पर एल्यूमिनियम है, two A L is equal to two C R L, यहाँ पर क्रोमियम अपचयित हो जा रही है और चूंकि उच्च तापमान पर इन्हें अपचयित किया जाता है इसलिए ये द्रवित अवस्था में, लिक्विड फॉर्म में या पिघली हुई अवस्था में हमें प्राप्त होती हैं। साथ ही साथ जो एल्यूमिनियम है वह अपने oxide A L two O three में परिवर्तित हो जाता है। इसी तरह से यदि हम यहाँ पर आयरन का ऑक्साइड लेते हैं तो यहाँ पर F E two O three hematite है, जिसकी क्रिया जब हम एल्यूमिनियम के साथ कराते हैं तो हमें आयरन अपचयित रूप में प्राप्त हो जाता है, साथ ही साथ एल्यूमिनियम अपने ऑक्साइड में परिवर्तित हो जाती है। तो इस तरह से हम देखें कि एल्यूमिनियम या भिन्न-भिन्न धातुओं का उपयोग भी हम अपचायक के तौर पर कर सकते हैं। इसी तरह से अपचयन की एक और विधि होती है जिसे हम कहते हैं ऑटो रिडक्शन या सेल्फ रिडक्शन या स्व अपचयन। इस स्थिति में एक धातु का ऑक्साइड ही उसी धातु के सल्फाइड को, अ, धातु में अपचयित करने में सक्षम हो पाता है। मान लीजिए यहाँ पर हम उदाहरण ले रहे हैं मरकरी सल्फाइड। यहाँ पर मर्करिक सल्फाइड एच जी एस हमारे पास है। जब हम इसका, अ, उच्च ताप पर, अ, अ, वायु के साथ इसकी क्रिया कराते हैं तो यह, अ, मरकरी ऑक्साइड में परिवर्तित हो जाता है, साथ ही साथ यहाँ पर सल्फर डाइऑक्साइड बनती है। अब इस तरह से जो मरकरी का ऑक्साइड बना हुआ है यह काफ़ी अस्थायी होता है और इसलिए बहुत जल्दी यह विघटित हो जाता है और इसीलिए यह बाकी बचे हुए जो, अ, मरकरी का सल्फाइड है, अ, उसके साथ यह क्रिया कर लेता है और बाकी के सभी मरकरी सल्फाइड को यह मरकरी में अपचयित कर देता है और साथ ही साथ यहाँ पर जो सल्फर है वह सल्फर डाइऑक्साइड में परिवर्तित हो जाती है। तो इस तरह से यहाँ पर हम देखें कि एक धातु का ऑक्साइड अपने ही धातु के सल्फाइड का अपचयन कर रहा है और इसीलिए इस क्रिया या प्रोसेस को कहा जाता है ऑटो रिडक्शन या स्व अपचयन। इसी तरह का, उम, उदाहरण हम, अ, क्यूप्रस सल्फाइड में भी देख सकते हैं। यहाँ पर जो, उम, क्यूप्रस सल्फाइड की क्रिया जब हम ऑक्सीजन या वायु, गर्म वायु के साथ कराते हैं तो यहाँ पर, अ, कुछ, अ, जो क्यूप्रस सल्फाइड है वो क्यूप्रस ऑक्साइड में परिवर्तित हो जाती है और साथ ही साथ यहाँ पर जो सल्फर है वह सल्फर डाइऑक्साइड में परिवर्तित हो जाती है। अब इस तरह से बना जो क्यूप्रस ऑक्साइड है बाकी के क्यूप्रस सल्फाइड को यह अपचयित कर देता है कॉपर में तथा जो पूरा का पूरा जो सल्फर है वह सल्फर डाइऑक्साइड में परिवर्तित हो जाता है। और इस तरह से हम देखें कि, अ, भिन्न-भिन्न धातुओं के लिए हम भिन्न-भिन्न अपचायकों तथा अपचयन प्रक्रियाओं का चयन करके धातु ऑक्साइडों को धातु में अपचयित करते हैं। धातु कर्म के ऊष्मागतिकी सिद्धांत को जान लेने के पश्चात तथा आलिंगम डायग्राम की विषय में पूर्ण जानकारी प्राप्त लेने के पश्चात अब हम, अ, यहाँ पर, उम, अभी, अ, कुछ, अ, महत्वपूर्ण धातुओं जैसे कि आयरन, कॉपर और जिंक के ऑक्साइडों का उनके धातुओं में अपचयन करने की प्रक्रिया को समझेंगे। सबसे पहले हम जानते हैं कि, अ, जो आयरन के, अ, ऑक्साइड है उससे आयरन का एक्सट्रैक्शन किस प्रकार से किया जाता है। इसके पहले हमने ये जाना है कि जो, अ, आयरन का जो अयस्क होता है उसमें हम मुख्य रूप से हेमेटाइट अयस्क का उपयोग करते हैं। इस हेमेटाइट अयस्क को, अ, पहले, अ, सांद्रण किया जाता है। सांद्रण करने के पश्चात, अ, इसका निस्तापन करते हैं और जिससे कि, अ, इसमें उपस्थित जो, अ, वाष्पशील अशुद्धियां हैं वह पूरी बाहर निकल जाती हैं।
और इसके पश्चात अब जो धातु का जो ऑक्साइड हमें प्राप्त होता है और इस धातु के ऑक्साइड से हम धातु का निष्कर्षण करते हैं अपचयन प्रक्रिया के द्वारा, और इसके लिए हम कोक को अपचायक के तौर पर उपयोग करते हैं और यह जो प्रक्रिया है वह कहलाती है स्मेल्टिंग या प्रगलन। और इस प्रगलन प्रक्रिया के लिए हम एक विशेष भट्टी का उपयोग करते हैं जिसे कहा जाता है वात्या भट्टी या ब्लास्ट फर्नेस। ब्लास्ट फर्नेस, इसकी संरचना आप यहाँ पर देख सकते हैं, ये काफ़ी ऊंचाई वाली, लगभग 150 फीट ऊंची तथा अग्नि सह ईंटों की बनी हुई भट्टी होती है, जिसमें सबसे ऊपर पदार्थ को अंदर डालने के लिए एक इनलेट सिस्टम होता है और यह system cup and cone system होता है, जिसमें कि आप देख सकते हैं कि ऊपर से जब पदार्थ डाला जाता है तो ये जो कोन नुमा आकृति है वो नीचे आ जाती है, जिससे डाला गया पदार्थ आसानी से अंदर पहुंच जाता है। लेकिन एक बार यह पदार्थ अंदर जाने के बाद यह वापस इसे ऊपर खींच लिया जाता है और इसके बाद यदि अंदर से पदार्थ जाना चाहे बाहर तो कोई पदार्थ बाहर नहीं जा पाता, यानी कि यह एक ही दिशा में खुलने वाला सिस्टम होता है। इसके बाद हम देखें इसके दोनों ओर यहाँ पर दो पाइप नुमा आकृति जो दिख रही है वो आउटलेट है, यह व्यर्थ गैसों के बाहर निकलने के लिए होता है। इसके बाद हम नीचे की तरफ आए तो नीचे की तरफ हम देखें कि यहाँ पर दो फिर से पाइपनुमा आकृति अंदर की ओर जाती हुई दिखाई दे रही है, जो इनलेट सिस्टम है। यहाँ पर से गर्म वायु भट्टी के अंदर फर्नेस के भीतर भेजी जाती है। और इसके पश्चात फिर से हम नीचे आए तो यहाँ पर हम देखें एक आउटलेट सिस्टम हम कुछ ऊपर दिखाई दे रहा है, इसके द्वारा यहाँ पर जो अशुद्धियाँ बचती हैं उन्हें बाहर निकाला जाता है, जबकि नीचे वाले आउटलेट सिस्टम से यहाँ पर पिघली हुई अवस्था में जो हमें धातु प्राप्त होती है, अपचयित धातु, उसे बाहर निकाला जाता है। तो इस तरह से ये जो वात्या भट्टी की संरचना होती है। अब यहाँ पर हम देखें कि जब हम ऊष्मागतिकी के सिद्धांतों का अध्ययन करते हैं तो ऊष्मागतिकी के सिद्धांत हमें यह समझाते हैं कि हम कोक का ही चयन आयरन के ऑक्साइड के अपचयन के लिए क्यों कर रहे हैं, साथ ही साथ यहाँ पर ये जो भट्टी उपयोग में लाई जाती है उसका इस्तेमाल क्यों किया जा रहा है। यहाँ पर हम देखें कि जब हम आयरन का अपचयन करेंगे कोक की सहायता से तो हमें यहाँ पर दो अभिक्रियाएं प्राप्त होंगी। पहली अभिक्रिया में आयरन के ऑक्साइड जो कि सॉलिड फॉर्म में ठोस अवस्था में होगा, यह विघटित होगा तथा आयरन बनेगा, साथ ही साथ यहाँ पर हाफ ओ टू ऑक्सीजन बाहर निकलेगी।
दूसरी प्रक्रम में जो पहले प्रक्रम में ऑक्सीजन बाहर निकली है उसे कोक के द्वारा ग्रहण किया जाएगा तथा कोक कार्बन मोनोऑक्साइड गैस में परिवर्तित हो जाएगी। और इस पूरे प्रक्रम के लिए जब हम डेल्टा जी का मान ज्ञात करेंगे तो डेल्टा जी का मान होगा जो कार्बन के कार्बन मोनोऑक्साइड में परिवर्तित होने के लिए जो डेल्टा जी का मान है प्लस आयरन ऑक्साइड के आयरन में अपचयित होने के लिए जो मानक गुप्त मानक मुक्त ऊर्जा परिवर्तन का मान है, इन दोनों का जो समग्र मान होगा यानी कि डेल्टा आर जी नॉट, यानी कि जो रिडक्शन के लिए आवश्यक मुक्त ऊर्जा परिवर्तन का मान है उस पर निर्भर करेगा। यदि यह मान ऋणात्मक आता है तो इसका मतलब यह है कि कार्बन आयरन के oxide haematite F E two O three का आयरन में अपचयन कर पाएगी। इसे हम एलिंगम ग्राफ की सहायता से भी समझ सकते हैं। यहाँ पर हम देख रहे हैं कि जो एलिंगम ग्राफ है उसमें जो डेल्टा जी तथा टी के मध्य ग्राफ है उसमें जो दोनों प्रक्रमों के लिए को निरूपित करने वाले जो वक्र है उनका हम चयन करते हैं। इसमें से जो एक वक्र है जो कि आयरन का आयरन ऑक्साइड में परिवर्तन को निरूपित कर रहा है, तो इसे हम देख रहे हैं कि यह ऊपर की ओर जा रहा है, जबकि जो दूसरा वक्र है जो कि कार्बन के कार्बन मोनोऑक्साइड में परिवर्तन को निरूपित करता है वह नीचे की ओर जा रहा है। तथा ये दोनों वक्र आपस में एक दूसरे को 1073 केल्विन पर काटते हैं। 1073 केल्विन से अधिक तापमान पर हम देख रहे हैं कि कार्बन का जो कार्बन मोनोऑक्साइड में परिवर्तन वाला वक्र है वह आयरन के आयरन के ऑक्साइड में परिवर्तित होने वाले वक्र से नीचे आ गया है। यानी कि एक हज़ार तिहत्तर केल्विन तापमान से अधिक किसी भी तापमान पर इस पूरे तापमान परिसर में कोक आयरन के ऑक्साइड का आयरन में अपचयन कर पाएगा। उदाहरण के लिए हम इसकी पुष्टि डेल्टा जी के मान का कैलकुलेशन करने के आधार पर भी कर सकते हैं। मान लीजिए हमने एक तापमान चुना है 1673 केल्विन और हम ये देखना चाह रहे हैं कि क्या इस तापमान पर कोक आयरन के ऑक्साइड का आयरन में अपचयन कर पाएगा। तो यहाँ पर हम देखते हैं कि जो अभिक्रिया होगी एक, वह होगी two F E O is equal to two F E plus O two. यह आयरन ऑक्साइड के विघटन की अभिक्रिया होगी और इसके लिए जो डेल्टा जी का मान हम एलिंगम ग्राफ से प्राप्त करते हैं वह आता है plus three hundred forty one kilo joule per mole. यह जो एलिंगम डायग्राम में जो मान होगा वह आयरन के ऑक्साइड विरचन का मान होगा जो कि नेगेटिव होगा, लेकिन चूंकि हम यहाँ पर आयरन के अपचयन होने के लिए इसका उपयोग कर रहे हैं इसलिए हम इस नेगेटिव मान को पॉजिटिव लिखेंगे और यह हो जाएगा plus three hundred forty one kilo joule per mole. इसके बाद जो दूसरा डेल्टा जी का मान है वह हमें प्राप्त होगा carbon plus O two is equal to two C O के परिवर्तित होने वाले वक्र से। और इसके लिए जो डेल्टा जी का मान होता है वह होता है minus four hundred forty seven kilo joule per mole. और इस तरह से इस तापमान पर जो हम समग्र अभिक्रिया लिखेंगे वह हो जाएगी two F E O plus two C is equal to two F E plus two C O. और इसके लिए दोनों जो अभिक्रियाओं के लिए जो डेल्टा जी का मान होगा वह होता है minus one hundred six kilo joule per mole. अब ये जो अभिक्रिया है वह दो मोल आयरन के ऑक्साइड के विघटन को दर्शाती है। यदि हम केवल एक ही मोल आयरन के ऑक्साइड के विघटन के लिए लें तो ये जो डेल्टा जी का मान है वह आधा हो जाएगा और यहाँ पर जो डेल्टा जी का मान हो जाएगा minus fifty three kilo joule per mole. चूँकि डेल्टा जी का मान यहाँ पर नेगेटिव है, ऋणात्मक है, और यह दर्शाता है कि इस तापमान पर कोक कार्बन कोक आयरन के ऑक्साइड का आयरन में अपचयन कर पाएगी। और इसी जानकारी के आधार पर हम कोक का उपयोग आयरन के ऑक्साइड का अपचयन करने के लिए करते हैं। तो आइए अब हम देखते हैं कि ये जो ब्लास्ट फर्नेस है उसके भिन्न-भिन्न भागों में कौन-कौन सी अभिक्रियाएं होती हैं। यहाँ पर हम देखें कि जो सबसे पहले यहाँ पर जो पदार्थ डाला जाता है उसमें होता है आयरन का ऑक्साइड, साथ ही साथ इसमें हम कोक लेते हैं और साथ ही साथ इसमें एक गालक के तौर पर लाइमस्टोन कैल्शियम कार्बोनेट इसमें डाला जाता है। ये सभी का मिश्रण चार्ज कहलाता है। जैसे ही हम इस चार्ज को ऊपर से वात्या भट्टी में डालते हैं, यहाँ पर नीचे से जो गर्म वायु प्रवाहित की जाती है तो नीचे वाले स्थान पे सबसे पहले कोक का दहन होता है और इसीलिए इस नीचे वाले क्षेत्र को हम जोन ऑफ कंबशन कहते हैं। और इस चूँकि कार्बन का दहन होता है और उसके फलस्वरूप यहाँ पर कार्बन डाइऑक्साइड बनती है और साथ ही साथ बहुत अधिक मात्रा में ऊष्मा निकलती है, जिससे इस क्षेत्र का तापमान काफ़ी अधिक 2100 से 2200 केल्विन तक पहुँच जाता है। तो इस अभिक्रिया को हम इस प्रकार से लिख सकते हैं। यदि हम एक मोल कार्बन के ऑक्सीडेशन के लिए इसको लिखें तो यहाँ पर हो जाएगा C plus O two is equal to C O two और यहाँ पर जो एंथैल्पी चेंज होती है उसका मान होता है minus three hundred ninety three kilo joule per mole. यहाँ पर एंथैल्पी चेंज का मान जो है वह ऋणात्मक है, जो यह दर्शाता है कि यहाँ पर ये जो अभिक्रिया है वह ऊष्माक्षेपी होती है और इसी वजह से यहाँ का तापमान 2100 से 2200 केल्विन तक पहुँच जाता है। जैसे जैसे हम वात्या भट्टी में ऊपर की ओर जाते हैं ये तापमान धीरे-धीरे कम होता जाता है और इसीलिए इस वात्या भट्टी का उपयोग हम करते हैं, क्योंकि हमने आलिंगन डायग्राम के आधार पर यह जाना है कि यहाँ पर जो अभिक्रियाएं होती हैं पूरे एक्सट्रैक्शन के दौरान, धातु ऑक्साइड के कोक के द्वारा जो एक्सट्रैक्शन के फलस्वरूप जो भिन्न-भिन्न अभिक्रियाएं होती हैं वह भिन्न-भिन्न तापमानों पर होती हैं और इसीलिए ये जो वात्या भट्टी का उपयोग हम करते हैं क्योंकि इसके भिन्न-भिन्न क्षेत्र में तापमान का स्तर भिन्न-भिन्न होता है। दूसरी ओर यहाँ पर जब हम कुछ ऊपर जाते हैं तो इस क्षेत्र को कहा जाता है जोन ऑफ हीट एब्जॉर्प्शन या ऊष्मा अवशोषण क्षेत्र। इस क्षेत्र में जो अभिक्रिया होती है उसमें ऊष्मा का अवशोषण किया जाता है और यह जो इसका जो तापमान होता है यह 1500 से 1600 केल्विन के आसपास होता है। इस क्षेत्र में जो कार्बन है, जो चार्ज के द्वारा कार्बन आ रहा है, उससे दहन क्षेत्र में बनी हुई कार्बन डाइऑक्साइड क्रिया करती है और इसके फलस्वरूप यह जो कार्बन है वह कार्बन मोनोऑक्साइड में परिवर्तित हो जाते हैं। और यह जो अभिक्रिया होती है यह ऊष्मा शोषी होती है और यदि हम एक मोल कार्बन के लिए यहाँ पर एंथैल्पी परिवर्तन देखें तो इसका मान होता है plus one hundred sixty three kilo joule पर मोल। तो इस तरह से यहाँ पर जो अभिक्रिया होती है उसके फलस्वरूप कार्बन मोनोऑक्साइड बनती है और हम जानते हैं कि कार्बन मोनोऑक्साइड एक बहुत ही अच्छा अपचायक है और इसीलिए जो धातु के ऑक्साइड हेमेटाइट है उसका अपचयन कार्बन मोनोऑक्साइड के द्वारा किया जाता है। इसके पहले हमने आलिंगन ग्राफ में यह भी देखा है कि जो कोक के द्वारा अपचयन क्रिया होती है वह अधिक तापमान पर होती है, जबकि कार्बन मोनोऑक्साइड के द्वारा जो अपचयन की क्रिया होती है वह कुछ कम तापमान पर होती है। तो यहाँ पर हम देखें जो heat of zone of heat absorption क्षेत्र होता है या ऊष्मा अवशोषण क्षेत्र होता है, यहाँ पर कार्बन की क्रिया कार्बन डाइऑक्साइड से होती है तथा कार्बन मोनोऑक्साइड बनती है। साथ ही साथ यहाँ पर जो कुछ मात्रा में आयरन का ऑक्साइड FeO होता है वह भी कार्बन मोनोऑक्साइड से क्रिया करता है और Fe तथा CO2 में कन्वर्ट होता है। इसके बाद जो अगली अभिक्रिया होगी जिसमें कि आयरन का ऑक्साइड का आयरन में अपचयन होगा, वह अभिक्रिया यहाँ पर होती है जोन ऑफ रिडक्शन में, यानी कि अपचयन क्षेत्र में। और इस अपचयन क्षेत्र का तापमान कम होता है और यह तापमान लगभग एक हज़ार तिहत्तर से यहाँ पर एक हज़ार एक सौ तेईस केल्विन के आसपास होता है। इस तापमान में जो पूरी की पूरी अपचयन की अभिक्रिया पूर्ण होती है। तो यहाँ पर हम देखते हैं कि जो अपचयन की क्रिया होती है उसमें पहले जो हेमेटाइट है यानी कि F E two O three है उसका पहले F E three O four में अपचयन होता है और उसके बाद जो F E three O four है उसकी कार्बन मोनोऑक्साइड से क्रिया होती है और वह आयरन में अपचयित हो जाता है। तो यहाँ पर हम अभिक्रिया देख सकते हैं three F E two O three plus C O is equal to two F E three O four plus यहाँ पर बनता है सी ओ टू। साथ ही साथ जो दूसरी अभिक्रिया होती है, अब यहाँ पर ये जो बना हुआ two F E three O four है, अब इसकी क्रिया कार्बन मोनोऑक्साइड सी ओ से होगी, जिससे जो F E three O four है वह आयरन में अपचयित हो जाएगा और साथ ही साथ यहाँ पर चार मोल कार्बन डाइऑक्साइड की बनेगी। साथ ही साथ यहाँ पर जो F E two O three है इसकी भी कार्बन मोनोऑक्साइड से क्रिया होती है, जिसके फलस्वरूप इसका एफ ई ओ में भी यहाँ पर अपचयन हो जाता है और साथ ही साथ कार्बन डाइऑक्साइड बनती है। तो इस तरह से हम देखें कि वात्या भट्टी के भिन्न-भिन्न क्षेत्र में भिन्न-भिन्न अभिक्रियाएं होती हैं। सबसे नीचे वाले क्षेत्र में जो कि दहन का क्षेत्र है उसमें दहन होता है, जिसके फलस्वरूप कार्बन डाइऑक्साइड बनती है। उसके ऊपर जब हम जाएं जो जोन ऑफ हीट एब्जॉर्प्शन है या ऊष्मा अवशोषण क्षेत्र है, वहाँ पर जो कार्बन डाइऑक्साइड प्राप्त हुई है वह कार्बन से क्रिया करके कार्बन मोनोऑक्साइड बनाती है और यह कार्बन मोनोऑक्साइड ही आयरन के ऑक्साइडों को ये जोन ऑफ रिडक्शन में वाले क्षेत्र में, अपचयन क्षेत्र में इनका अपचयन करती है और जिससे हमें जो अपचयित धातु या आयरन प्राप्त हो जाती है। इसके बाद हम देखें कि जो कार्बन मोनोऑक्साइड का, जैसे मैंने कहा, कार्बन मोनोऑक्साइड के द्वारा जो अपचयन है वो अपेक्षाकृत कम तापमान पर होता है। इसे हम पुनः एलिंघम डायग्राम की सहायता से देख सकते हैं। यहाँ पर हम देखें कि दो वक्र, जिसमें कि एक वक्र है जो कि कार्बन मोनोऑक्साइड के कार्बन डाइऑक्साइड में परिवर्तित होने का वक्र है, जबकि दूसरा वक्र है जो कि आयरन के आयरन ऑक्साइड में परिवर्तित होने को दर्शाता है। ये दोनों वक्र एक दूसरे को लगभग 1200 डिग्री सेंटीग्रेड या हम कह सकते हैं 1473 केल्विन तापमान पर काटते हैं। ये तापमान के पहले यदि हम देखें तो कार्बन मोनोऑक्साइड आयरन के ऑक्साइड में परिवर्तित होने वाले वक्र से नीचे है, जो यह दर्शाता है कि कार्बन मोनोऑक्साइड का जो कार्बन डाइऑक्साइड में बदलने वाला जो वक्र है वह नीचे है। इसका मतलब यह है कि इस तापमान यानी कि 1473 जो केल्विन तापमान है उससे नीचे के तापमान पर ही कार्बन मोनोऑक्साइड आयरन के ऑक्साइड का आयरन में अपचयन कर सकती है, उससे उच्च तापमान पर नहीं। तो इससे स्पष्ट हो जाता है कि क्यों जो कोक है या जो कार्बन है उसके द्वारा जो अपचयन की क्रिया होती है वह उच्च ताप पर होती है, लेकिन जो कार्बन मोनोऑक्साइड के द्वारा अपचयन हो रहा है वह अपेक्षाकृत कम तापमान पर होता है। साथ ही साथ हमने बताया कि जब हम चार्ज डालते हैं तो उसमें हमने लिया था धातु का ऑक्साइड, साथ ही साथ हमने लिया था यहाँ पर कोक, और इसके साथ ही हमने डाला था कैल्शियम कार्बोनेट। तो कैल्शियम कार्बोनेट यहाँ पर जिसे हम गालक या फ्लक्स कहते हैं, यह जो आयरन के ऑक्साइड में उपस्थित अशुद्धि होती है सिलिका, उसको दूर करने का काम करता है। और हम बता दें कि यहाँ पर जो लाइमस्टोन है, कैल्शियम कार्बोनेट है, इसका विघटन होता है और विघटन के लिए इसे ऊष्मा की आवश्यकता होती है। तो आप समझ सकते हैं कि यहाँ पर जो कैल्शियम कार्बोनेट का विघटन है वह भी ऊष्मा अवशोषण क्षेत्र में होगा। तो यहाँ पर कैल्शियम कार्बोनेट टूटकर कैल्शियम ऑक्साइड बनाता है तथा कार्बन डाइऑक्साइड बाहर निकल जाती है। अब इस तरह से बना जो कैल्शियम ऑक्साइड है, जो कि एक क्षारीय ऑक्साइड है क्योंकि यह धातु ऑक्साइड है, और साथ ही साथ जो अशुद्ध के रूप में वहाँ पर मौजूद है वह है सिलिका SiO2, silicon का ऑक्साइड, जो कि एक अम्लीय ऑक्साइड है। ये दोनों आपस में मिलकर SiO2 plus CaO is equal to CaSiO3 यानी कि कैल्शियम सिलिकेट बना लेते हैं, जिसे हम धातु मल या स्लैग कहते हैं। साथ ही साथ यहाँ पर और भी जो अशुद्धियाँ उपस्थित होती हैं, जैसे कि सल्फर या फास्फोरस, तो यहाँ पर सल्फर जो है वह कैल्शियम सल्फेट के रूप में धातुमल के रूप में बाहर निकल जाता है, और साथ ही साथ जो फास्फोरस है वह कैल्शियम फॉस्फेट के रूप में बाहर निकल जाता है। तो इस तरह से यहाँ पर जो नीचे जब हम आते हैं वात्या भट्टी के नीचे, ये जो सभी धातु मल हैं, क्योंकि धातु मल का घनत्व अपेक्षाकृत कम होता है इसलिए ये नीचे ऊपर लेयर बनाते हैं, जबकि जो धातु होती है अपचयित धातु जो कि पिघली हुई अवस्था में है वह नीचे लेयर बनाती है। और इस तरह से दोनों को अलग-अलग आउटलेट के द्वारा हम यहाँ पर बाहर निकाल लेते हैं। और इस तरह से जो धातु जिसे हम मैट कहते हैं प्राप्त होता है, वह पिघली हुई अवस्था में उसे कई बार रोलरों में चलाने के बाद इसे पूरी तरह से धातु मल या अशुद्धि से दूर कर लिया जाता है।
और इस तरह से जो अपचयित धातु हमें प्राप्त होती है वात्या भट्टी से, इस धातु में अभी लगभग चार प्रतिशत तक कार्बन पाया जाता है। और यह जो धातु है जब इसे हम ठंडा करते हैं तो जो धातु प्राप्त होती है वो काफ़ी नरम होती है और इस प्रकार जो धातु है उसे पिग आयरन या कच्चा लोहा कहा जाता है। क्योंकि ये काफ़ी नरम होता है इसलिए बहुत ज़्यादा इसका उपयोग नहीं है, इसलिए इसे और अधिक शुद्ध अवस्था में लाने के लिए इस प्रकार जो पिग आयरन प्राप्त होता है उसे पुराने रद्दी लोहे के साथ मिलाया जाता है तथा इसमें कोक की कुछ मात्रा डाली जाती है तथा गर्म वायु के झोंकों के साथ इसे काफ़ी फिर से गर्म किया जाता है और जिससे यह पिघली हुई अवस्था में प्राप्त होता है, जिसे जब ठंडा करते हैं तो अब इसमें जो कार्बन का प्रतिशत है कम हो जाता है और यह लगभग तीन प्रतिशत रह जाता है। और इस प्रकार जो हमें लोहा प्राप्त होता है ठंडा होने के बाद ये काफ़ी कठोर हो जाता है, लेकिन यह भंगुर होता है, यानी कि इस पर यदि चोट किया जाए तो वह टूट जाता है। और इस प्रकार जो लोहा हमें प्राप्त होता है इसे कास्ट आयरन या ढलवा लोहा कहते हैं। अभी यह उतना ज़्यादा मजबूत नहीं है, इसलिए इसे एक और प्रक्रिया के द्वारा हम और शुद्ध रूप में प्राप्त करते हैं और उसके लिए ढलवे लोहे को परावर्तनी भट्टी में लिया जाता है और इस परावर्तनी भट्टी के अंदर हेमेटाइट की सतह लगी हुई होती है। तो इस परावर्तनी भट्टी में ढलवे लोहा को कोक के साथ उच्च ताप पर गर्म करते हैं, जिससे जो आयरन है, जो ऑक्साइड है आयरन का, यह पूरी तरह से धातु में अपचयित हो जाती है। और साथ ही साथ अब इस प्रकार से जो हमें धातु प्राप्त होती है इसमें कार्बन का प्रतिशत काफ़ी कम रह जाता है या केवल शून्य दशमलव पाँच प्रतिशत रह जाता है। और साथ ही साथ अब यह जो लोहा या आयरन हमें प्राप्त होता है यह काफ़ी मेलिएबल, आघात वर्धनीय हो जाता है। और इस प्रकार इस जो लोहा हमें प्राप्त हुआ है इसे हम पिटवा लोहा या रॉट आयरन कहते हैं। और यदि हम इनकी शुद्धता का क्रम देखें तो सबसे अधिक शुद्ध जो लोहा होता है वह होता है पिटवा लोहा या रॉट आयरन, उससे कम शुद्धता पाई जाती है ढलवा लोहा या कास्ट आयरन में। और सबसे कम जो शुद्ध होता है या नरम जो लोहा होता है, कच्चा लोहा होता है, उसे हम कहते हैं पिग आयरन। तो इस तरह से हम अलग-अलग प्रोसेस के द्वारा जो प्राप्त अपचयित धातु है उससे और अधिक शुद्ध मात्रा में प्राप्त कर लेते हैं। इसके बाद हम आप जानते हैं कि लोहे का एक और भी शुद्धतम और मजबूत रूप होता है जिसे हम स्टील या इस्पात कहते हैं। इसे बेसमेयर परावर्तक में बनाया जाता है और इसमें भी जो प्राप्त लोहा होता है उसे कोक के साथ गर्म करते हैं और यह भी मुख्य रूप से हम कह सकते हैं कि ये जो स्टील होता है वह आयरन का कोक के साथ बना हुआ एक मिश्र धातु या एलॉय है और इसमें कार्बन का प्रतिशत काफ़ी कम, लगभग दशमलव एक प्रतिशत से एक दशमलव सात प्रतिशत तक रहता है और यह आयरन का सबसे अधिक मजबूत रूप होता है। आइए अब हम क्यूप्रस ऑक्साइड से कॉपर को निष्कर्षित करने की पूरी प्रक्रिया को जानते हैं। कॉपर का निष्कर्षण करने के लिए यहाँ पर जो अयस्क उपयोग में लाया जाता है वह है कॉपर पायराइट, जिसका सूत्र हम जानते हैं, यह है C U F E S two. वास्तव में इसमें जो कॉपर है वह पर सी यू एस के रूप में उपस्थित होता है, जबकि जो आयरन है वह F E two S three के रूप में उपस्थित होते हैं। यहाँ पर हम बता दें कि जो आयरन सल्फाइड है एफ ई एस टू है, यह वहाँ पर इम्प्योरिटी के, अशुद्धि के रूप में उपस्थित होता है। जब यहाँ अयस्क लेते हैं तो शुरू में हमने जाना है कि अयस्क का पहले हम पल्वराइजेशन करते हैं, यानी कि इसको क्रशिंग एंड ग्राइंडिंग करते हैं, इसको चूर्णित कर लिया जाता है और इसके बाद क्योंकि ये सल्फाइड अयस्क होता है इसलिए इसका सांद्रण करने के लिए हम फ्रोथ फ्लोटेशन मेथड यानी कि फेन उत्प्लवन विधि का उपयोग करते हैं। इसके बाद चूंकि यह सल्फाइड अयस्क है इसलिए इस, इसकी हम रोस्टिंग करते हैं परावर्तनी भट्टी में। रिवर बोटरी फर्नेस में जब हम इसका, इसका रोस्टिंग करते हैं तो यहाँ पर हम देखें कि हम जानते हैं कि जो सल्फाइड अयस्क होते हैं जब उनकी रोस्टिंग की जाती है तो वह अपने ऑक्साइडों में परिवर्तित हो जाते हैं तथा जो सल्फर है वह सल्फर डाइऑक्साइड के रूप में बाहर निकल जाती है। इसके साथ ही साथ जो और भी अशुद्धियाँ होती हैं, फास्फोरस और आर्सेनिक की अशुद्धियाँ होती हैं, वह भी अपने ऑक्साइड के रूप में बाहर निकल जाती हैं। तो इस तरह से यहाँ पर जो आयरन ऑक्साइड है, तो इस तरह से यहाँ पर जो आयरन का सल्फाइड होता है वह कुछ मात्रा में आयरन के ऑक्साइड में परिवर्तित हो जाता है और साथ ही साथ सल्फर डाइऑक्साइड निकलती है। इसी तरह से जो क्यूप्रस सल्फाइड है वह भी क्यूप्रस ऑक्साइड में परिवर्तित हो जाता है तथा सल्फर डाइऑक्साइड बाहर निकलती है। लेकिन यहाँ पर चूंकि हमने जब हम परावर्तनी भट्टी में लेते हैं तो साथ में सिलिका भी उपयोग में लाते हैं, इसलिए कुछ मात्रा में यहाँ पर जो फेरस ऑक्साइड FeO बनता है वह सिलिका के साथ क्रिया करके FeSiO3 यानी कि फेरस सिलिकेट बना लेता है जो कि स्लैग के रूप में बाहर निकल जाता है। क्योंकि हमने पहले ही बताया जो एफ ई ओ है ये यह इम्प्योरिटी के रूप में यहाँ पर उपस्थित होता है। लेकिन जब हम इसकी रोस्टिंग करते हैं तो पूरे का पूरा सल्फाइड जो कंपाउंड है वह पूरी तरह से ऑक्साइड में परिवर्तित नहीं होता है रोस्टिंग के फलस्वरूप। इसीलिए हमें एक और दूसरे प्रोसेस की आवश्यकता होती है और इसके लिए हम इस प्रकार से जो रोस्टिंग के फलस्वरूप प्राप्त जो कॉपर का मैट होता है उसे हम और सिलिका के साथ मिलाकर बेस बेसेमर परिवर्तित जिसे हम कहते हैं उसमें हम इसको ले रखते हैं। और बेसेमर परिवर्तित जिसकी आप संरचना आप देख रहे हैं यहाँ पर ये जो संरचना दिख रही है इसमें अंदर की तरफ सिलिका की परत लगी हुई होती है और साथ ही साथ यहाँ पर दोनों तरफ से गर्म वायु जाने के लिए यहाँ पर स्थान होता है। साथ ही साथ ये जो अपरेटस दिख रहा है ये पूरी तरह से रोल भी हो सकता है, जिससे यदि हम पलटा कर इसके अंदर के जो पदार्थ है उसे बाहर प्राप्त कर सकते हैं। तो यहाँ पर जो बेसेमर कन्वर्टर है उसमें हम आ, मैट लेते हैं, कॉपर के मैट को लेते हैं, उसके साथ ही साथ इसमें कुछ मात्रा में सिलिका ली जाती है और उच्च ताप पर यहाँ पर गर्म वायु भेजी जाती है, जिसके फलस्वरूप यहाँ पर जो आयरन का सल्फाइड है वह भी अपने ऑक्साइड में परिवर्तित हो जाता है। यहाँ पर F E S plus three O two is equal to two F E O में परिवर्तित हो जाता है। साथ ही सल्फर डाइऑक्साइड बाहर निकलती है और साथ ही साथ यहाँ पर जो आयरन का ऑक्साइड एफ ई ओ बना होता है वह सिलिका के साथ मिलकर आयरन सिलिकेट में परिवर्तित हो जाता है, जो कि अशुद्धि के रूप में हम उसे बाहर निकाल देते हैं। साथ ही साथ जो क्यूप्रस सल्फाइड है सी you to S है वह भी यहाँ पर ऑक्सीजन के साथ वायु, गर्म वायु के साथ इसकी क्रिया होती है, जिससे ये पूरी तरह से अब C U two O cuprous oxide में परिवर्तित हो जाता है तथा सल्फर डाइऑक्साइड बाहर निकलती है। साथ ही साथ इसके बाद अब यहाँ पर जो क्यूप्रस ऑक्साइड बना है, अब यह बाकी बचे हुए क्यूप्रस सल्फाइड का ऑटो रिडक्शन करता है। यहाँ पर यहाँ पर जो ऑटो रिडक्शन की क्रिया होती है या कह लें हम स्व अपचयन की क्रिया होती है, और इस क्रिया को हम इस प्रकार से लिख सकते हैं two C U two O plus C U two S, और ये दोनों के बीच जब क्रिया होती है तो पूरी तरह से जो कॉपर है का ऑक्साइड है वह कॉपर में अपचयित हो जाता है और साथ ही साथ यहाँ पर जो सल्फर है वह सल्फर डाइऑक्साइड के रूप में बाहर निकल जाती है। तो इस तरह से जो बेसेमर कन्वर्टर में जो पूरी तरह से जो कॉपर का सल्फाइड है वह अपने कॉपर रूप में या अपचयित रूप में प्राप्त हो जाता है। जब इसे ठंडा करते हैं तो उस समय जो कॉपर मैट है उसमें उपस्थित जो सल्फर डाइऑक्साइड गैस होती है वो धीरे-धीरे बाहर निकलती है, जिससे जो कॉपर मैट की जो सतह होती है उसके ऊपर ब्लिस्टर या फफोले जैसी संरचना बन जाती है और इसलिए इस प्रकार प्राप्त कॉपर को फफोलेदार तांबा, फफोलेदार कॉपर या ब्लिस्टर्ड कॉपर कहा जाता है। इस कॉपर में करीब 98 से 99% तक शुद्ध कॉपर होता है, जबकि 1 से 2% तक यहाँ पर अशुद्धि होती है, जिसका शोधन हम विद्युत अपघटनी शोधन या फिर इलेक्ट्रोलाइटिक रिफाइनरिंग के द्वारा करते हैं। इसके बाद हम जानते हैं जिंक ऑक्साइड का जिंक में रिडक्शन किस प्रकार से किया जाता है या जिंक ऑक्साइड से जिंक प्राप्त करने के लिए इसे किस प्रकार से निष्कर्षित करते हैं। यहाँ पर जो जिंक ऑक्साइड प्राप्त करने के लिए जो मुख्य रूप से जब हम अयस्क उपयोग में लाते हैं वो होता है जिंक ब्लेंड यानी कि ZnS, क्योंकि यह भी एक सल्फाइड ओर है और इसीलिए पहले सबसे पहले इसकी क्रशिंग एंड ग्राइंडिंग कर लेते हैं और इसके बाद इसकी जो कंसंट्रेशन करते हैं उसके लिए फ्रोथ फ्लोटेशन मेथड का उपयोग किया जाता है। साथ ही साथ इसके लिए द्रवित धावन यानी कि हाइड्रोलिक वॉशिंग का उपयोग भी कर सकते हैं। इसके बाद इसकी रोस्टिंग की जाती है और रोस्टिंग क्योंकि ये सल्फाइड अयस्क है इसलिए यहाँ पर परावर्तनी भट्टी में गलनांक से कम तापमान पर इसकी ऑक्सीजन की उपस्थिति में क्रिया होती है, जिससे जिंक सल्फाइड है वह जिंक के ऑक्साइड में कन्वर्ट हो जाता है। साथ ही साथ जो सल्फर है वह सल्फर डाइऑक्साइड के रूप में बाहर निष्कासित हो जाती है। इस तरह से जो जिंक ऑक्साइड प्राप्त हुआ है इसकी फिर कोक के साथ स्मेल्टिंग की जाती है जिंक ऑक्साइड की, और इस स्मेल्टिंग के फलस्वरूप जो अपचयित जिंक है वह हमें प्राप्त हो जाते हैं। साथ ही साथ इस प्रकार से जो जिंक प्राप्त हुआ होता है वह उतना ज़्यादा शुद्ध नहीं होता है और हम जानते हैं कि जिंक का जो क्वथनांक बिंदु होता है वह काफ़ी कम होता है और इसीलिए इनका डिस्टिलेशन के द्वारा इसे और अधिक शुद्ध अवस्था में प्राप्त कर लिया जाता है, यानी कि आसवन प्रक्रिया के द्वारा इसे हम इसकी वाष्प बनाते हैं और उसके फलस्वरूप जैसे ही वाष्प बनती है उसे तीव्र शीतलन विधि के द्वारा ठंडा कर लिया जाता है। और ठंडा करने के पश्चात यह जो अब जिंक प्राप्त होता है वह अपेक्षाकृत शुद्ध होता है। इसके अलावा भी और अधिक शुद्ध अवस्था में प्राप्त करने के लिए और इनकी इसमें उपस्थित कैल्शियम, लेड या आयरन की जो अशुद्धियाँ होती हैं उसे दूर करने के लिए विभिन्न विधियाँ अपनाई जाती हैं।